नमस्कार बच्चों। बच्चों, मेरे YouTube channel bio booster doctor Sumant Singh sir पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, आपको पता है प्लांट PHYSIOLOGY की सीरीज चल रही है 20 क्वेश्चन की, जिसमें दो सीरीज आ चुकी है, PLANT PHYSIOLOGY 1 अब PLANT PHYSIOLOGY 2। आज PLANT PHYSIOLOGY 3 के 20 क्वेश्चन मैं लेके आ रहा हूँ। बच्चों, मेरी आपसे विनती है कि मेरे आप चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, वीडियो देखिए, वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें बेटा जी। तो चलिए मैं और आप मिलकर के सुपर 20 क्वेश्चन की सीरीज शुरू कर रहे हैं, जिसमें पहला सवाल है, अ, swelling of wooden frames during rains is caused by. आपको पता है बरसात के दिनों में जो लकड़ी के फ्रेम होते हैं वो फूल जाते हैं, स्वेलिंग हो जाती है उसमें, क्यों? चार ऑप्शन हैं, पहला इम्बिबिशन, दूसरा ऑस्मोसिस, तीसरा एग्जास्मोसिस, चौथा कैपिलरी, कैपिलरिटी। आपको पता है बेटा जी, आपको 2 से 3 सेकंड मिलते हैं, तो आप सोच लीजिए अपने मन में, आंसर मैं बता रहा हूँ। इसका कारण है बेटा जी इम्बिबिशन। तो क्वेश्चन नंबर 1 का ए जाएगा इम्बिबिशन। क्वेश्चन नंबर 2 है, a cell increases in volume if the external medium is. अगर किसी सेल को आप, अ, एक्सटर्नल मीडियम में डालते हैं, अगर वो सोल्यूशन कैसा है, हाइपोटोनिक है कि हाइपरटोनिक है कि आइसोटोनिक है, तब उसकी साइज बढ़ेगी या नन ऑफ the above है। फिर से सवाल देख लीजिए, a cell increases in volume if the external medium is, पहला हाइपोटोनिक, हाइपरटोनिक, आइसोटोनिक और नन ऑफ the above. आपको पता बेटा जी, जब किसी, अ, सेल को आप डाल देंगे हाइपोटोनिक सोल्यूशन में, तो जो एक्सटर्नल मीडियम है उससे क्या पानी सेल के अंदर आएगा, तो उसका वॉल्यूम इंक्रीज कर जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 2 का ए हाइपोटोनिक। क्वेश्चन नंबर 3 है, a semi permeable membrane allows diffusion of. Semi permeable membrane, आपको पता है बेटा जी, अगर ऐसी मेम्ब्रेन जो सॉल्वेंट और सॉल्यूट दोनों को जाने देती है अपने थ्रू और आने देती है, वो परमिएबल है। जो दोनों को ऐसा करने से रोक देती है वो इम्परमिएबल है। जो सॉल्वेंट को जाने देती है लेकिन सॉल्यूट को रोक देती है वो सेमी परमिएबल है। अब मेरा आप समझ गए होंगे, तो क्या हो जाएगा, ये semi permeable membrane allows diffusion of solutes, water, both water and solutes, none of the above.
तो क्वेश्चन नंबर तीन का बी हो जाएगा क्योंकि वाटर सॉल्वेंट है, तो क्वेश्चन नंबर थ्री का बी। क्वेश्चन नंबर फोर, ये बहुत ही अच्छा सवाल है बेटा जी, मैं पहले बता रहा हूँ कि Rhodospirillum is free living, photoautotrophic, anaerobic, all of the above. बहुत ही अच्छा सवाल है। तो रोडोस्पाइरलम बेटा जी फ्री लिविंग भी होता है, फोटो ऑटोट्रॉपिक भी होता है, एनारोबिक भी होता है, तो ये चार का डी हो जाएगा, ऑल ऑफ the above. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है बेटा जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन फाइव, ये भी बहुत अच्छा है, ये भी क्वेश्चन बहुत अच्छा है। Frankia form root nodules in, Frankia, अ, किसके साथ मिलकर रूट नोड्यूल बनाता है? एलनस के साथ कि फ्रेंच बीन के साथ कि ब्रॉड बीन की मैंगो? तो ये इसका आंसर हो जाएगा बेटा पाँच का ए, अल्नस। बहुत बढ़िया सवाल है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये भी बहुत अच्छा सवाल है, पहले ही मैं कह दे रहा हूँ। Denitrification is carried out by, इसमें देखिए हर ऑप्शन में दो दो बैक्टीरिया हैं और कह रहा है कि इसमें डीनाइट्रिफिकेशन किसके द्वारा किया जाएगा। पहला स्यूडोमोनास एंड नाइट्रोसोकोकस, दूसरा नाइट्रोमोनास, नाइट्रोसोमोनास एंड नाइट्रोबैक्टर, तीसरा नाइट्रोसोमोनास एंड नाइट्रोसोकोकस, चौथा स्यूडोमोनास एंड थायोबैसिलस। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है बेटा जी, आपने जवाब सोच लिया होगा और आपने डी सोचा होगा, क्योंकि डी नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया में दो नाम हैं, स्यूडोमोनास और थायोबैसिलस, एनसीईआरटी में दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, during symbiotic nitrogen fixation how many ATPs are use to fixing one molecule of N two. ये नाइट्रोजन है बेटा एन टू, ठीक है। आपको पता है अगर आपको दो एन टू को फिक्स करना होता तो आपको सोलह एटीपी खर्च करने पड़ते हैं। एक को फिक्स करने के लिए आप बताइए, आप इतना तो मैंने हिंट कर दिया है, एट, सिक्सटीन, आपका फाइव और टेन। क्वेश्चन नंबर सेवन, तो ये हो जाएगा eight. Question number eight, during glycolysis the number of ATP molecule utilize to change glucose into fructose one six bisphosphate. इसको बाईफॉस्फेट भी कह सकते हैं, डाईफॉस्फेट भी कह सकते हैं, फ्रक्टोज वन सिक्स डाईफॉस्फेट। बच्चों ये बात कर रहा है, देखिए ग्लूकोज से glucose six phosphate, glucose six phosphate से फ्रक्टोज सिक्स फास्फेट, अब fructose six phosphate fructose one six diphosphate. Step one पर एक एटीपी खर्च होती है, स्टेप थ्री पर खर्च होती है। तो आप कह सकते हैं कि ग्लूकोज से लेकर के फ्रक्टोज वन सिक्स डाई फॉस्फेट तक, फॉस्फेट तक हमें दो एटीपी खर्च करना पड़ता है। तो ये आंसर, ये आपका चार ऑप्शन है, चार तीन दो एक, तो जवाब क्या जाएगा? सी दो। During EMP pathway ATP is produce through. EMP आपको पता है एम्बडेन मेयरहॉफ पार्नास पाथवे होता बेटा जी। इसमें जो आपका क्वेश्चन नाइन है उसमें पहला ऑप्शन दिया oxidative phosphorylation, cyclic phosphorylation, substrate level phosphorylation, none of the above. तो ये क्या हो जाएगा बेटा? एसएलपी के द्वारा बनता है, प्रोड्यूस होता है एसएलपी के द्वारा। दो बनता है स्टेप नंबर सेवन पर, दो बनता है स्टेप नंबर टेन पर, तो कुल चार एटीपी एसएलपी के द्वारा बनते ईएमपी पाथवे में। तो ये सी हो जाएगा नौ का सी। क्वेश्चन नंबर टेन है, conversion of fumaric acid to malic acid produces. जब फ्यूमरिक एसिड मैलिक एसिड में कन्वर्ट होता बेटा जी तो वहाँ क्या होता है? कह रहा है one ATP, one F A D H two, one N A D P H positive, none of the above. तो बेटा जी जब फ्यूमरिक एसिड मैलिक एसिड में कन्वर्ट होता है तो यहाँ कुछ भी इसमें से प्रोड्यूस नहीं होता, तो इसका चला जाएगा none of the above. Question number ten. बच्चों सुपर ट्वेंटी क्वेश्चन की सीरीज में ये दस सवाल हम लोगों ने कर लिए हैं, यानी हम आधा पड़ाव तय कर चुके हैं। बच्चों मेरी आपसे विनती है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो देखें। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर करें। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। करा succinate dehydrogenase is part of ETS complex. आपको पता है ईटीएस में चार कॉम्प्लेक्स होते हैं। पहला होता बेटा जी N A D H two dehydrogenase complex, दूसरा है F A D H succinate F A D H two dehydrogenase complex. तो दूसरे नंबर पे आ गया। तो चार ऑप्शन हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ। तो क्या आंसर जाएगा? ये आपका इलेवन का बी चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, which one directly transfers electron to N A D P positive during light reaction. ये बहुत अच्छा सवाल है बेटा जी, गलतियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं, विशेष ध्यान दीजिएगा। कर which one directly transfers electron to N A D P positive during light reaction, P S first, P S second, cytochromes, plastocyanin. सोच लीजिए, बहुत ही अच्छा सवाल है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ए जाएगा पी एस फर्स्ट। बहुत बढ़िया सवाल है बेटा जी।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, both respiration and photosynthesis require. Photosynthesis और रेस्पिरेशन दोनों को क्या जरूरत होती है? सनलाइट की, कि ग्रीन सेल की, कि साइटोक्रोम्स की, कि ऑर्गेनिक सबस्ट्रेट की? ये भी बहुत अच्छा सवाल है, बार बार पूछा जा रहा है बेटा जी। इसके पहले वाला वो कठिन सवाल था। तो ये तेरह का क्या हो जाएगा? साइटोक्रोम्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, non cyclic photophosphorylation is perform by. Non cyclic photophosphorylation किसके द्वारा होता है? डार्क रिएक्शन कोई मतलब ही नहीं है, ये आपका लाइट रिएक्शन में आता है। P S first, P S second, both B and C. आपको पता है बेटा जी, जब साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन होगा तो वहाँ केवल पी एस फर्स्ट पार्टिसिपेट करता है, लेकिन नॉन साइक्लिक में दोनों करते हैं, पी एस फर्स्ट और पी एस सेकेंड। तो इस हिसाब से आंसर क्या आ जाएगा? D, B and C. Question number fifteen, water release, water releases protons, twelve water molecules will release. कह रहा है कि, अ, आपका पी एस सेकेंड के पास ट्वेल्व, अ, वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, तो उससे कितने प्रोटॉन रिलीज होंगे? चौबीस होंगे कि अट्ठारह होंगे कि बारह होंगे कि सिक्स होंगे? आपको पता है, अ, अगर, अ, एक एच टू ओ है तो दो मिलता है, दो से चार मिलता है, तो बारह से चौबीस मिलेगा, पंद्रह का ए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, ये बहुत अच्छा सवाल है बेटा जी, बहुत ही अच्छा सवाल है ये, ध्यान दीजिएगा। Which is not accessory pigment, कह रहा है बेटा इसमें कौन सा एसेसरी पिगमेंट नहीं है, याद रखिएगा, नॉट कह रहा है ये। कैरोटीन एसेसरी पिगमेंट है, जैंथोफिल एसेसरी पिगमेंट है, क्लोरोफिल भी एसेसरी पिगमेंट है, तो नहीं कौन है बेटा जी? सोलह का सी, क्लोरोफिल ए नहीं है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, R Q of protein is point seven, one point nine, more than one. आपको पता है बेटा, बेटा जी कि एनसीईआरटी में केवल तीन ही का आर क्यू वैल्यू दिया है, कार्बोहाइड्रेट का वन दिया है और प्रोटीन का पॉइंट नाइन दिया है और फैट का पॉइंट सेवन दिया है। फैट को ट्राइपामिटीन भी कहा उसने, तो ये प्रोटीन का पूछ रहा है तो क्या जाएगा? सी जाएगा, पॉइंट नाइन। अट्ठारह, ये भी बहुत ही अच्छा सवाल है। ये कह रहा है rosette habit of cabbage can be changed by the application of. ये रोजेट हैबिट की जो बात कर रहा है बेटा, ये एक, अ, फिजियोलॉजिकल इफेक्ट है, अ, जिब्रेलिन का, जिसे कहते हैं बोल्टिंग।
तो ये पूछ रहा है कि rosette habit of cabbage can be changed by the application of, किससे ये चेंज कर सकते हैं आप? ए बी ए के द्वारा, I A A indole acetic acid के द्वारा, जी ए जिब्रेलिक एसिड जिसको जिब्रेलिन भी कहते हैं, और इथाइलिन के द्वारा। बहुत ही बढ़िया सवाल, पहले ही मैंने बता दिया। जिब्रेलिन्स का ये फिजियोलॉजिकल इफेक्ट है बेटा, G A gibberellic acid. Question number 19, ये भी बहुत ही बढ़िया सवाल है, एनसीईआरटी की लाइन है, सारी लाइन ही एनसीईआरटी से हैं। Spraying sugarcane crop with the plant hormone increases length of plant and increases yield by as much as 20 ton per acre. The hormone is, कह रहा कि कौन सा उस हार्मोन का नाम बताइए जो शुगर केन का जो प्रोडक्शन है वो 20 टन्स पर एकड़ बढ़ा देता है। Gibberellins, auxin, cytokinin, A B A, चार दिया है, उसमें एक लगाना है। तो मेरे समझ से आप किसके साथ जाएंगे बेटा जी? आप जाएंगे जिब्रेलिन के साथ, ए 19 का एक। Question number 20, which of the following is a dicot weedicide? Dicot weedicide कौन है? और टू फोर डी है कि एन ए ए है कि आई बी ए है कि आई ए ए है? तो आपको पता है बेटा जी इसमें आपका टू फोर डी होगा, वो डाइकाट वीडीसाइड की तरह काम करता है, तो 20 का ए हो जाएगा। तो आज सुपर 20 क्वेश्चन की सीरीज ये पूरी हो गई बेटा जी। प्लांट फिजियोलॉजी की तीसरी ये सीरीज़ थी, अभी दो सीरीज और आएंगे, 5 मैंने कहा है, फिर इकोलॉजी का शुरू होगा। मेरी आपसे विनती है बेटा जी कि आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो देखें, वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर करें। तो ओके बेटा जी, थैंक यू बेटा जी, थैंक यू बेटा जी, थैंक यू बेटा जी।